हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कार, भारत के महान ग्रंथों और कावियों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें तिलक तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया, गंगा मैया ये गंगा मैया, बरहर गंदी, जय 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 बरहर गंदी निर्बल का बल, तेरा ये जल, अमर्त जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो, मन पावन हो जो इसको पिये जूबे कभी न, उस पारी की नया, जिसकी तू बन जाए खे मैया गंगा मैया, तेरी जय हो जय हो जय हो गंगा मैया आप खुछ से छल कर रही है गंगा मैया ये छल नहीं है वत्स, मा की ममता अपनी संतां की रक्शा कर रही है झाल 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 प्रणाम माता माता लगता है अभी तक बात आप तक पहुची नहीं कौनसी बात देवर्शी? ना रायन, ना रायन, ना रायन बड़े दुख की बात है सारे संसार का मंगल, अमंगल की काम ना करने वाली अपने भावी अमंगल से अनभिग्य है ये तो गंगा मैया की कृपा हो गई और आपका पुत्र बच गया क्या हूँ मेरे पुत्र को? इस बार तो उसका अपहरण होते होते बच गया परन्तु तारकासुर एक बार धोका खा सकता है बार बार नहीं माता तारकासुर मेरे पुत्र का परण करना चाहता था सुन रहे हैं आप महादेव अरे-अरे माता क्या कर रही है आप महादेव की समाधी में बाधा मत डालिए शुवी पुत्र की सुरक्षा का कला प्रबंद कीजिए परंथ कैसे कर सकती है क्यों मैं क्यों कर सकती और यहां कैलाश पर है और शुपुट्र वास mlN ना रायन ना मतर ना रायन ना रायन यह यह खेल ना खेलूं तो क्या करूं शीज झुकाकर अपनी मृत्यू का स्वागत करूँ सौब दू अपने आपको यम्राज को महारानी मैं मृत्यू का दास बनना नहीं चाहता हूं मैं मृत्यू का स्वामी बनना चाहता हूं आज यदि मैं सफल नहीं हुआ तो क्या हुआ वो शिफ पुत्र आज भी जीवत है और उसका जीवन सवाद करने वाला तुम्हारा महराज भी अभी तक जीवत है देखता हूं गंगा उसकी कब तक रक्षा करती है देवी गंगा आज देवी गंगा सच कहता हूं अब यदि तुमारी उस देवी गंगा ने मेरे मार्ग में आने का प्रयत्न किया तो मैं उसे अपने काराग्रा में बंदी बढा दूंगा देवी गंगा असुरों को अपने पुत्र मांगती है और आप माता के बारे में इसा बुरा सूच वो क्या मेरा भला सोच रही है वो तो केवल मुँसे असरों को पुत्र मानती है मन से नहीं को सथ्य तो यह है कि देवी गंगा असरों की शत्रु है शत्रु नहीं स्वामनी देवी गंगा तो सबका उधिर करती है वह असुरों की शत्रों कैसे हो सकती है उधिर उसने केवल देवताओं का किया है असुरों के प्रति कभी अपनी मंद्ता अपनी मिर्त्रता नहीं दिखाई उसने और अब मैं भी उससे शत्रुता निभाने वाला हूं माता से शत्रुता इस माता तो मेरी मृत्य दाता की आश्रय दाता है आश्रय दाता नहीं स्वामी यह आपका ब्रह्म है नई यह मेरा विश्वास है अन्य था शिफ पुत्र को मेरे हातों से बचाने का क्या कारण था क्या घंगा नहीं जानती कि शिफ पुत्र के हातों मेरी मृत्य होने वाली है जानते हुए भी शिवपुत्र को जीवन दान देने का क्या आर्थ होता है यही ना कि वो मेरी मृत्यू चाहती है नहीं स्वामी ऐसा अशुप मत बोलिये मैं तो कहती हूँ आप शिवपुत्र के सामें ही मत जाईए महाराली आप अपने महाराज तार कसुर को तायर या भीरू समझती है नहीं स्वामी मैं तो ब्रमाजी के वर्दान की सफलता को समझती हूँ और किसी भी प्रकार आपको उसे बचाना चाहती हूँ अपने सुहा की अमरता चाहती हूँ मैं मेरे विनिति स्विकार केजिए महाराज अपने आपको शिव पुत्रे से दूर रखिये तुम तो ऐसे ही चिंता कर रही हो प्रिये शिव पुत्र मिरावद कर सकता है किंतु करेगा नहीं क्या हां मैं उस पौदे को बड़ा होने से पहले ही जड़ से उखार फैक दूंगा महारानी हमारी बुद्धी और बल पर विश्वास रखो और शिव पुत्र की और से आने वाले किसी भी प्रकार के प्रहार से निश्चिंत हो जाओ मैं कैसे निश्चिंत हो सकती हूं हर पल हर खशन मुझे अपने पुत्र की याद सताती है जन्म लेते ही आपने उसे मुझ से दोर कर दिया मां बनकर भी मेरे गुद सुनी है प्रभू मेरे कान मां होकर भी मैं अपने बच्चे का रुदन सुन पाते हैं नहीं इसकी किलकारि मेरे बाहें उसे अपनी चाती से लगाना चाहती है, लेकिन लगा नहीं सकती। मेरे होट उसे चुमना चाहते हैं प्रभू। दूच से भरे मा के स्थन अपने बच्चे को स्थन पॉन कराने के लिए व्याकुल है। मैं अपने पुत्र के बिना नहीं जी पाऊंगी, नहीं जी पाऊंगी प्रभू, नहीं जी पाऊंगी। मुझे मेरा पुत्र लाकर दीजिए। देवी पारवती, आप सब को जान कर भी अंजान क्यों बन रही है। क्यों उस सत्यता को विस्मृत कर रही है। कि परमपिता ब्रह्मदेव ने तार का सुर्क वर्दान दिया है। कि हमारा ही पुत्र उसका। हमारे ही पुत्र से क्यों प्रभू। क्या सोचकर उन्हें मेरी ममता पर आघात किया। प्रभू। यह कैसे विडंबना है। कैसा अन्या है यह। मुझे पर दया कीजिए प्रभू। मेरी ममता पर तरस खाईए। मुझे मेरा पुत्र लाकर दीजिए प्रभू। अभी इसी समय। अन्याथ मुझे प्राम रहित समझे। तो ठीक है देवी। मैं अभी सुर्गंगा जाकर आपके प्रेय पुत्र को लेकर आता हूं। महादेर। यह आप क्या करनी जा रही है महादेव। ब्रह्मदेव। देवी पार्वती चाहती है कि आप सक्ति में ही भोले नाथ है। देवी पार्वती में भावनाओं में आकर कुछ कह दिया और आप मान गये। देवी पार्वती का मन तो इस समय मात्री प्रेम और पुत्रों में फसा हुआ है इनका ध्यान सृष्टी के उस सभी पुत्रों पर है ही नहीं, जो दार कासुर के हाथों मारे जाएंगे उन माताओं की व्यथा भी नहीं देख पा रही है कि जिनकी गोदे सूनी हो जाएंगी परम तु परम पिता आपने ऐसा वर्दान दिया ही क्यों मैं वर्दान देता हूँ तपस्वी की तपस्या पर पसंद होकर किन्तु जगत कल्यान से वेमुख कभी नहीं होता देवी पारवती यह आप कैसे भूल रही है कि दूसरों की भालाई में ही अपनी भालाई छिपी होती है क्षमा कीजिए परम पिता किन्तु मुझे अपने पत्र को अपने से दोर रखने में कोई भालाई दिखाई नहीं देती आप भगवन शेव को सुर गंगा जाकर हमारे पत्र को लाने दीजिए आप कैसी मा है देवी जो अपने पत्र की सुरक्षा नहीं चाहती कैसी मा है आप जो अपनी संतान का कल्यार नहीं चाहती उसका जीवन नहीं चाहती यह जानते हुए भी कितार कासुर आपके पुत्र के प्राणों का शत्रु है उसे एक बार अपहरन करने का प्रयास भी कर चुका है है और फिर प्रयास करेगा वह प्रयास करेगा शीव पुत्र की हत्या हो कि क्या चाहती देवी कि su r k अपने प्यास में सफल हो क्या आप अपने पुत्र की मित्त्यु चाहती हैं नहीं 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 देवी ना रायन ना रायन ना रायन प्रणाम परंपिता प्रणाम भोलेनाथ कल्यान मस्तु धन्य है आप प्रभू धन्य है सब कुछ जानते हुए भी माता पार्वत्य के सांतोना के लिए कैसे तैयार हो गए आप सुर्गंगा जाने के लिए मेरे वर्दान की सफलता का श्री महादेव को ही जाने वाला है वत्स परंटू ना रायन ना रायन एक प्रार्थना करने को बहुत दिनों से मन कर रहा था परंपिता यदि आप क्षमा कर दे तो कहो वत्स अपने इस पुत्र की ध्रिश्टता पर ध्यान मन दीजिए और यह बताइए प्रंपिता कि आप विधाता होते हुए भी अपने आपने नियंत्रन क्यों नहीं रख सकते यह मेरा वत्स मुझ से पूछ रहा है यह एक देवर्शी ब्रह्मा से पूछ रहा है देवर्शी भला ब्रह्मा से कुछ पूछने का दुश्यास कर सकता है यह जानते हुए भी कि ब्रह्मदेव सदा कल्यान में लगे रहते हैं सदा प्रसंद में रहते हैं सदा वर्दान दे कभी किसी को शाप नहीं देते हैं कि मैं सकते कह रहा हूं ना परम्पिता नारद अपनी सीमा जानता है परंतु पुत्र नारद अपनी जिग्यासा को चांत करने के लिए प्रश्ण पूछ सकता है पूछ सकता है ना परम्पिता ना रायन ना रायन ना रायन आपकी वातसल भरी मुस्कान ने मेरे सारे प्रश्णों के उत्तर दे दिये हैं कि फिर किंदू महादेव कोई पूछ नहीं सकता इंसे अथ्वा कोई प्रशन पूछने का सहास नहीं कर सकता कि अपनी संद्धापन नियंतर्ण क्यों नहीं रख सकते क्यों वर्दान देने पर बड़े उतावले हो जाते हैं वर्दान ये देते हैं और उसका परिणाम आपको और भगवान विश्णु को सभालना पड़ता है पिताश्री आगे से वर्दान देने से पहले तर एक सोच विचार कर लिया कीजिए सुझाओ के लिए धन्यवाद वद्सनारत किन्तों इस ब्रह्मादेव के हाथ बंधे हुए हैं ये क्या कह रहे हैं आप आपके हाथ बंधे हुए हैं इसमें विधी के विधान में ना रायण, ना रायण, ना रायण, ना राय ना रायण प्रणाम भार्गव गंगे प्रणाम मुझे ऐसा क्या काम आपड़ा गंगे जो पहले तो आप मेरे आश्रम में पधारी और फिर मुझे प्रणाम आपके दिल में क्या है देवी मैं बिना सोचे बिना समझे आपके इस प्रश्म का उत्तर हाँ मैं देने के लिए बड़ा तत्पर हूँ बड़ी कृपा आपकी भार्गव आप सचमुच महान है अपनी मृत्य उपर तो आपने शिवजी के आशिरवात से विजय पा ली है किन्तो अब आपके आशिरवात से तारका सुर्भी मृत्य पर विजय पाना चाहता है मेरा आपको प्रणाम करने का ये कारण अनुप्यूक नहीं तो आज आपकी चित व्रत्ती मेरा उपहास करने की है नहीं भार्गव मैं तो चाहती हूं आप अपने तपोबल का अपने तपस्या का उपहास न ओड़ाएं आप तारका सुर्भी के गुरू है तो क्या उसे योग्य दिशा दिखाना उसका मार्ग दर्शन करना उसे उचित अनुचित समझाना आपका कर्तव्य और आपका धर्म नहीं गंगे तुम मुझ आचारे को मेरा कर्तव्य और मेरा धर्म समझाने आई हो बहुत बहुत धन्यवाद देवी कि मैं भली भांति जानता हूं कि मेरा करतवव। और मेरा धर्म क्या है। और उसी का पालन भी कर रा हूं मैं। यही मेरा धर्म पालन करना तुम्हें आपत्ती है तो काओ मुझे मैं फे। तार का सुर के प्रती तुम्हारी कोई शुबेख्छा नहीं है उसका कोई दोश है तो बताओ एक शिश्यू के प्राण लेने का प्रयास आपके दिश्टी में क्या है गंगे पहरे मैं ये जानना चाहूंगा कि यो प्रयास क्यूं है और जदि वह प्रियास नहीं किये गया दो Dakota परिणाम किसी भॉघत नहीं प्ड़एगा और धुन समझ रही हो ना कहिंदा विए हो इस सिफ़ी तार का सुर कर प्राणों का शत्त रूफ होने जा रहा है कि वक्राण को प्राणों की रक्षा करने का प्रा만 प्रें यही कहना जाते हो तुम कलए की रक्षा भी कभी होती है अपने जैसे वर्दान पायतं अफ़ीन को मत इनो कि इतने हैं जो संसार में सदा अपने प्रांगे रक्षा कर सकते हैं सब्सक्जारा के लोगें भी को प्राप नहीं लोते में वो मरेगही उसका नाश होना ही है क्या तारकासुर इसका उपवाध हो सकता है नहीं न करो आज नहीं तो कल क्याहती तो हो नहीं है तो फिर वह मृत्यु को अपने आधीन करने का विर्ठ प्रयास क्यों कर रहा है अच्छा तो तारकासुर कि इस प्रयास ने तुम्हें विचलित किया है मैं विचलित नहीं चिंतित हूं भार्गव मैं चाहते हूं स्रिष्टी में प्रेम भक्ती और मित्रता का सूर्य उदय हो और द्वेश्ट तथा शत्रता की रात्री सदा के लिए नश्ठ हो जाए मैं तुम्हारी इस बात से पूरी तरह से सैमत हूं गंगे पूरी तरह से सैमत हूं तुम शिव पुत्र तारकासुर को सूप दो फिर मैं तुम्हें दिखाता हूं अस्रों की भक्ती अस्रों का प्रेम और अस्रों की मित्रता का उदय होता और चमकता सूर्य भार्गव गंगे यदि तुमने शिव पुत्र तारकासुर को नहीं सौपा, जो मैं नहीं सौपूंगी, किसी भी दशा में नहीं सौपूंगी, मैं तारकासुर की अभिलाशा कभी पूरी नहीं होने दूगी, उसके मार का सबसे बड़ा काटा मैं हूँ, मैं उसे शिव पुत्र के पास भी नही तपोबल का प्रियुक करता हूं देखते हैं शिव पुत्र बच्चता है यह तार का सुर अपनी मिर्थ उपर विजय पाता है मुझे तुम पर दया आती है भारगव कितनी तपस्या करते हो कितने कश्ट देते हो अपने शरीर को तब जाकर तपोबल अर्जित करते हो और उस तपोबल को ऐसे दाव पर लगा देते हो जैसे यह तुम्हारा अर्जित तपोबल नहीं किसी अन्यका है फिर से सोचलो भारगव वियर्थ तुम्हारा तपोबल नश्ट हो जाएगा तो क्या करोगे मैं फिर से तपस्या करूंगा मैं फिर से तपोबल अर्जित करूँगा समझी तुम्हारा कल्यान हो वच तेरी जै हो जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया